और इसकी खासियत ये है कि ये भी बहुत ताकतवर जड़ी बूटी है। ताकत के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसका भी चूर्ण आपको मार्केट में मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे आसपास देखिए इतने पेड़ पौधे हैं और इनमें से बहुत से जड़ी बूटी पौधे हैं जिनकी हमें जानकारी नहीं होती, लेकिन बहुत काम के होते हैं। आज मैं आपको ऐसे ही पौधे के बारे में बताऊंगा जो हमारे आसपास उगे रहते हैं लेकिन हमें पता नहीं होता। मैं आपको ये भी दिखाऊंगा किस जगह पे वो मिल सकते हैं और कैसे आप उसकी पहचान कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें। तो मेरे एरिया में जहाँ जहाँ पे भी जो प्लांट है इस तरह के, वो सब मैं आपको दिखाता हूँ। तो हम शुरुआत करते हैं यहाँ से। देखिए ये हमारा ये रास्ता है और रास्ते के साथ में यहाँ पे एक घास खड़ी है, वो दिखाता हूँ आपको। ये देखिए इसका ये फूल है और इस घास को कहते हैं सदाहरी। इसका फूल से ही आपको ज़्यादा पहचान होगी। पत्ते तो इसके ऐसे हैं, देखिए पत्ते हो सकते हैं किसी और घास के हो, लेकिन फूल जो है इससे आपको इजीली इसकी जो है पहचान हो जाएगी। सदाहरी है। और ये वैसे तो बहुत सी बीमारियों में काम आती है, इसकी तासीर भी ठंडी होती है, लेकिन इसका सबसे अच्छा इलाज ये है कि अगर कहीं चोट लग जाती है, खून वगैरह आ जाता है, तो इसके जो पत्ते हैं इसको इस तरह से मसल कर इसका जो रस है अगर उस पर हम डाल देंगे तो खून आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। यानी कि डालते ही, ये मैंने खुद प्रयोग करके देखा हुआ है। तो इसको बोलते हैं सदाहरी। इस तरह का पौधा है, ये आपको इजीली देखने को मिल जाएगा अपने आसपास अगर आप देखेंगे। जैसे कि ये पगडंडी है, इन पगडंडियों के पास। चलिए अब आगे चलते हैं और आपको और दिखाता हूँ मैं। देखिए इसी पगडंडी पे जो आपको ये रास्ते के साथ दिख रहे हैं, इसी में बहुत से प्लांट हैं, मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे ये प्लांट देखें तो इसको कहते हैं भूमि आंवला। ये पौधे तो आपके लगभग सभी जगह पर मिल जाएंगे आपको। इसको भूमि आंवला इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके नीचे अगर आप देखेंगे, इसके देखिए पत्तियों के नीचे जो लड़ी सी आपको दिख रही है, ये आंवला के जैसी है। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ तोड़कर। ये देखिए इस तरह के फल होते हैं इसके छोटे छोटे। और ये जो है लीवर के लिए सबसे बेस्ट है। लीवर के लिए इसका जो टॉनिक है बहुत अच्छा रहता है। इन पर जो है मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, अगर आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। मैंने पूरी प्लेलिस्ट जो है वो बना रखी है जड़ी बूटी पौधों पर, जो कि डिटेल में है। उसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप ज़रूर चेक कीजिए। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर किया करें, उससे जो है हमें और मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छी अच्छी वीडियो इस तरह की डालें। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी किया करें, ताकि जैसे मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो ये भूमि आंवला है, आपके यहाँ इसे क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
उसके बाद यहाँ पे देखिए, इसके साथ में एक प्लांट और है, इसको बोलते हैं मकोए। दोस्तों मकोए की पहचान ये पे इस पे इस तरह के फ्रूट लगते हैं। ये जो फ्रूट है ये पक चुका है, पकने के बाद ये ब्लैक कलर का हो जाता है। जब ये कच्चा होता है तो ये ग्रीन कलर का होता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, जो कच्चे होते हैं वो हरे रंग के रहते हैं, जो पक जाते हैं वो ब्लैक रंग के हो जाते हैं। ये भी बहुत अच्छी जड़ी बूटी है। पहले जब हम छोटे थे तब इसके जो ये फ्रूट है ये खाते थे। इस पर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, वो वीडियो आप चेक कर सकते हैं। और तो और दोस्तों जो आपको ये घास दिख रही है, ये घास भी मामूली घास नहीं है, इसे बोलते हैं दूब घास। और ये जो है बहुत काम की है गर्मियों में खासकर, क्योंकि इसकी जो तासीर है वो ठंडी होती है। इसको पीस कर इसका एक चम्मच रस निकाल कर गिलास में मिलाकर पीने से गर्मी की जो शिकायत होती है उससे निजात मिल जाती है। इस पर भी मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं। इसे मेरे यहाँ पे कहते हैं दूब घास। ये मोस्टली आपको सभी जगह देखने को मिल जाएगी। मैं आपको इसी रास्ते पे देखिए कितनी सारी जड़ी बूटियाँ दिखा दूंगा, यानी कि और भी जड़ी बूटियाँ है, लेकिन इसी रास्ते पे आपको इतनी सारी जड़ी बूटी मिल जाएगी। सेम ऐसे ही आपके आसपास भी ये सारे प्लांट्स आपको मिलेंगे, लेकिन क्या हमें इनकी पहचान का नहीं पता होता, इनके बारे में जानकारी नहीं होती, इसलिए हमें पता नहीं चलता। चलिए इसके साथ ही देखिए यहाँ पे आपको एक प्लांट और दिखेगा, इसे मेरे यहाँ पे बोलते हैं अक्संड, और इसका जो नाम है वो है अश्वगंधा। आपने नाम सुना होगा अश्वगंधा। अश्वगंधा का जो पाउडर है वो आपको मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों ये बहुत ही ताकतवर चीज़ है, यानी कि शरीर में अगर ताकत की कमी है, कमज़ोरी है, तो ये सबसे बेस्ट है। इसका जो चूर्ण है या इसका जो पाउडर है उसका उपयोग आप दूध के साथ कर सकते हैं। ये मैं खुद लेता हूँ सर्दियों में। मैंने जब जिम ज्वाइन किया था तब मैंने इसका जो सेवन किया था, काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। जब मैंने इसका उपयोग किया उसके बाद मैं वर्कआउट करता था तो काफ़ी एनर्जी महसूस होती थी। इसकी जड़ का जो है चूर्ण बनाया जाता है और उसका उपयोग जैसे एक चम्मच इसका चूर्ण एक गिलास दूध के साथ आप ले सकते हैं, पानी के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन दूध के साथ ये और ज़्यादा अच्छे से काम करता है। इस पर भी जो है छोटे-छोटे इस पर फूल आते हैं, उसके बाद इसमें जो है फल बनते हैं। इस पर मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं। इस तरह का इसका पौधा होता है और इस तरह के इसके पत्ते होते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक प्लांट है, इस प्लांट को मेरे यहाँ पे बोलते हैं सांटी। आपके यहाँ इसको क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसका जो नाम है वो है पुनर्वा। दोस्तों पुनर्वा भी एक बहुत ही उपयोगी है और ये जो है मूत्रवर्धक होता है, यानी कि अगर आपने देखा हो कभी जो पथरी वगैरह के लिए जो दवाई बनती है उसमें इसका उपयोग होता है, क्योंकि ये मूत्रवर्धक होता है तो पथरी को निकालने में काफ़ी उपयोगी है।
ये दो तरह का आता है, एक तो जो ये है पिंक फूल वाला, ये जो है इस तरह से ऊपर की तरफ बढ़ जाती है इसके बेलें। एक आता है जो नीचे नीचे फैलती है, उसमें जो है सफ़ेद रंग के फूल आते हैं और इसमें जो है थोड़े गुलाबी रंग के फूल आते हैं। उसके बाद ये प्लांट देखिए, इसकी पहचान आप कर सकते हैं। दोस्तों ये है भृंगराज। भृंगराज का आपका नाम सुना होगा, जो टीवी पे ऐड आती है भृंगराज ऑयल, तो वो इसी से बनता है। ये बालों के लिए बहुत अच्छा है। इसका उपयोग भी आप बालों का तेल बनाने के लिए कर सकते हैं, या इसकी पत्तियां पीस कर उसको अगर सर पर लगाएं तो बाल जो है काले हो जाते हैं। और इसको जब पीसेंगे इसकी पत्तियों को तो इस ये ग्रीन नहीं बनेगा, इसका जो पेस्ट है वो काला काला बनेगा। ये मैंने यूज़ करके देखा हुआ है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है इसका। भृंगराज जो है ये ऐसी जगह पे होगा जहाँ पानी की नमी हो। यहाँ से जो है पानी जा रहा है और इसके किनारे पर जो है इस तरह के पौधे बहुत सारे खड़े हुए हैं। भृंगराज पे मैंने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, वो आप देख सकते हैं। इसका एक प्लांट अगर आपके आसपास मिल जाता है तो आप चाहें तो इसको गमले में भी लगा सकते हैं। इसकी पत्ती पर अगर आप इस तरह से करेंगे उल्टी तरफ इस तरह से, तो हल्का हल्का खुरदरा सा महसूस होगा आपको। दोस्तों एक ये देखिए छोटा सा प्लांट है, ये क्या है अभी कम देखने को मिलेंगे और आगे आगे देखिए जब मौसम ठंडा होता चल जाएगा तब ये आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे। इसको मेरे यहाँ पे बोलते हैं कौआ का केले, हम बोलते थे छोटे से तब। और इस पर देखिए इस तरह के जो फल हैं वो लगते हैं। इसकी जो भाजी भी बनाकर खाते हैं कुछ जगह पे, इस तरह के फ्रूट लगते हैं इस पर, ये देखिए। और इस पर भी मैंने डिटेल में वीडियो डाला हुआ है, वो आप देख सकते हैं। इसकी पत्तियाँ इस तरह की होती है। अभी ये छोटा है, यहाँ से टूट गया, अदरवाइज़ ये प्लांट काफ़ी लंबा भी हो जाता है, फैल जाता है ये भी इस तरह से। और ढेर सारे इस तरह से फ्रूट जो है इस पर ढेर सारे लगते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए एक छोटा सा प्लांट आपको दिख रहा होगा, और ये प्लांट है गिलोय का। ये बेल की तरह फैलता है। गिलोय जो है ये इम्यूनिटी बूस्टर है, बुखार होने पर इसका उपयोग कर सकते हैं, इसका काढ़ा दिया जाता है। यहाँ तक कि जब कोरोना हुआ था तब गिलोय का जूस जो है बहुत ज़्यादा लोगों ने उपयोग किया था और इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है। हमारे इसी रास्ते पे एक और जड़ी बूटी मैं आपको दिखाता हूँ, और वो है ये। दोस्तों इसको मेरे यहाँ बोलते हैं बाखरी। ये देखिए इस तरह से फैल जाती है ज़मीन पर, और इसको जो है छोटा गोखरू के नाम से भी जाना जाता है। ये देखिए इस तरह से इसके फ्रूट होते हैं कांटे वाले, और इसकी खासियत ये है कि ये भी बहुत ताकतवर जड़ी बूटी है। ताकत के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसका भी चूर्ण आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसके ये जो फ्रूट है इनको पीस कर इनका चूर्ण तैयार किया जाता है। इस पर इस तरह के पीले रंग के फूल आते हैं और ये जो है ज़मीन से इस तरह से चिपकर इस तरह से फैल जाती है।
इसके जो पत्ते हैं ये जैसे चने के पत्ते होते हैं वैसे होते हैं, और इसका फल जो है वो भी चने के जैसे ही होता है, सिर्फ इसमें जो कांटे हैं वो लगे होते हैं। देखिए इस तरह से दो दो चार दो छः दो आठ, आठ दस कांटे इस पर चारों तरफ इसके लगे होते हैं। एक गोखरू आता है, बड़ा गोखरू, वो अभी देखने को नहीं मिलेगा, जंगल में मिलेगा, वो मैं आपको फिर कभी दिखाऊंगा, या मेरे चैनल पे जो है उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो है वो भी आप देख सकते हैं, उसको बोलते हैं बड़ा गोखरू। तो दोस्तों ज़्यादातर जो जड़ी बूटी हैं वो क्या है, आपको खेत में या खेत के किनारों पर जो है देखने को मिलेगी। कुछ जड़ी बूटियाँ ऐसी होती है जो कि जहाँ पे पानी की नमी होती है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। अभी भी बहुत सी जड़ी बूटी पौधे ऐसे हैं जो कि मैंने आपको नहीं बताए हैं, जो हम फिर कभी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, अदरवाइज़ जो वीडियो है वो काफ़ी लंबा हो जाएगा। मेरे चैनल पे जो जड़ी बूटी की लिस्ट प्ले लिस्ट बना रखी है मैंने, आप वो ज़रूर देखिए, उसमें आपको लगभग सभी जड़ी बूटियों के बारे में डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। प्ले लिस्ट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।